विश्वविख्यात पंडित श्री राम शर्मा जी आचार्य, जिनका जीवन स्वयं में मानव के लिए शिक्षा ग्रंथ था, उनके द्वारा लिखित पुस्तकों की पाठ की श्रृंखला में प्रस्तुत है उनकी प्रख्यात पुस्तक बड़े आदमी नहीं महामानव बने की ऑडियो रिकॉर्डिंग। संसार में जितने भी महापुरुष हुए हैं, उनकी महानता का एक ही आधार स्तंभ है कि उन्होंने अपने समय का पूरा पूरा उपयोग किया, एक क्षण भी व्यर्थ नहीं जाने दिया। जिस समय लोग मनोरंजन, खेल तमाशों में मशगूल रहते हैं, व्यर्थ आलस्य प्रमाद में पड़े रहते हैं, उस समय महान व्यक्ति महत्वपूर्ण कार्यों का सृजन करते रहते हैं। ऐसा एक भी महापुरुष नहीं जिसने अपने समय को नष्ट किया हो और वह महान बन गया हो। समय बहुत बड़ा धन है, भौतिक धन से भी अधिक मूल्यवान। पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। बड़े आदमी नहीं महामानव बने। लेखक पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। आकांक्षाएँ उचित और सोद्देश्य हों। न जाने किस कारण लोगों के मन में यह भ्रम पैदा हो गया है कि ईमानदारी और नीति निष्ठा अपनाकर घाटा और नुकसान ही हाथ लगता है। संभवतः इसका कारण यह है कि लोग बेईमानी अपनाकर छल बल से धूर्तता और चालाकी द्वारा जल्दी जल्दी धन बटोरते देखे जाते हैं। तेजी से बढ़ती संपन्नता देखकर देखने वालों के मन में भी वैसा ही वैभव अर्जित करने की आकांक्षा उत्पन्न होती है। वे देखते हैं कि वैभव संपन्न लोगों का रौब और दबदबा रहता है, किंतु ऐसा सोचते समय वे यह भूल जाते हैं कि बेईमानी और चालाकी से अर्जित किए गए वैभव का रौब और दबदबा बालू की दीवार ही होता है, जो थोड़ी सी हवा बहने पर ढह जाता है, तथा यह भी कि वह प्रतिष्ठा दिखावा छलावा मात्र होती है, क्योंकि स्वार्थ सिद्ध करने के उद्देश्य से कतिपय लोग उनके मुंह पर उनकी प्रशंसा अवश्य कर देते हैं, परंतु हृदय में उनके भी आदर भाव नहीं होता।
इसके विपरीत ईमानदारी और मेहनत से काम करने वाले, नैतिक मूल्यों को अपनाकर नीतिनिष्ठ जीवन व्यतीत करने वाले भले ही धीमी गति से प्रगति करते हों, परंतु उनकी प्रगति ठोस होती है तथा उनका सुयश देश काल की सीमाओं को लांघकर विश्वव्यापी और अमर हो जाता है। अंग्रेजी के प्रसिद्ध साहित्यकार जॉर्ज बर्नार्ड शॉ को कौन नहीं जानता। उन्होंने अपना जीवन प्रॉपर्टी डीलर के यहाँ उसके कार्यालय में क्लर्क की नौकरी से प्रारंभ किया था। प्रॉपर्टी डीलर और कई काम करता था तथा मकानों को किराए पर उठाना, बीमा एजेंसी चलाना आदि। उसके यहाँ शॉ का काम था मकानों तथा अन्य स्थानों के किराए वसूल करना, बीमे की किश्तें उगाहना, टैक्सों की वसूली और अदायगी करना। ये काम करते समय उन्हें बड़ी-बड़ी रकमों का लेन देन करना पड़ता था और बड़े-बड़े प्रतिष्ठित व्यक्तियों से संपर्क करना पड़ता था। स्वभाव से बर्नार्ड शॉ इतने विनम्र थे कि किसी के साथ सख्ती या जोर जबरदस्ती नहीं कर पाते थे और लोग थे कि उनकी परवाह ही नहीं करते। इन कारणों से वे अपने काम में अपेक्षित सफलता प्राप्त नहीं कर पा रहे थे। यद्यपि उनके मालिक को इससे कोई शिकायत नहीं थी, परंतु स्वयं बर्नार्ड शॉ को अपने काम से संतोष नहीं था। एक दिन उन्होंने अपने मालिक को सूचित करते हुए पत्र लिखा, जिसे त्याग पत्र की ही संज्ञा दी जा सकती है, कि महोदय, मैं आपको सूचित कर देना चाहता हूँ कि इस महीने के बाद मैं आपके यहाँ काम नहीं कर सकूँगा। कारण यह है कि जितना वेतन आप मुझे देते हैं, मैं उतना काम नहीं कर पाता। मालिक तो उनके काम से बहुत संतुष्ट था। वह उनके स्वभाव से बहुत प्रसन्न भी था कि उनके बारे में कभी किसी देनदार ने कोई शिकायत नहीं की। उसने बर्नार्ड शॉ को बहुत समझाया, परंतु शॉ को यह उचित नहीं लग रहा था कि जितना वेतन वे लेते हैं, इतना काम भी वे नहीं कर पाते। अमेरिका के विख्यात लेखक हेनरी मिलर ने भी ऐसा ही उदाहरण प्रस्तुत किया था। उन दिनों मिलर ने साहित्य सेवा के क्षेत्र में नया नया ही प्रवेश किया था। सन 1919 में भारत के विश्वविख्यात इंजीनियर श्री विश्वेश्वरैया अमेरिका गए। वहाँ उन्होंने अपनी पत्रिका के लिए मिलर से एक लेख लिखने को कहा।
पारिश्रमिक तय हुआ दस डॉलर। मिलर ने दूसरे दिन लेख तैयार कर दे देने की बात कही। जब वह लेख तैयार कर लाए तो विश्वेश्वरैया उसे पढ़कर बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने लेखक को दो डॉलर और अधिक देते हुए कहा, लेख बहुत अच्छा बन पड़ा है। मैंने जिस स्तर की आशा की थी, लेख उससे अच्छा लिखा गया है। अतः इसका यही मूल्य उचित है। मिलर ने इस पेशकश से इनकार करते हुए कहा, लेकिन श्रीमान जी, मैंने तो अच्छे से अच्छे लेख का ही पारिश्रमिक ठहराया था। यह अधिक है और अपने श्रम से अधिक मूल्य लेना नैतिकता के विरुद्ध है। श्रम का उचित मूल्य प्राप्त कर उसमें संतोष करना व्यक्ति को नीतिनिष्ठ तो बनाता ही है, परिश्रमी भी बनाता है, क्योंकि तब किन्हीं की विवशताओं या परिस्थितियों का लाभ उठाने की बात दृष्टि में नहीं रहती। यह नियम निष्ठा अपना लेने पर व्यक्ति का पुरुषार्थ प्रखर हो जाता है। विख्यात विचारक लेखक एकिल हॉफर के पिता की जब मृत्यु हुई तो उनकी आयु मात्र अठारह वर्ष थी। पिता ने इतना लाड़ प्यार दिया था कि उन्होंने उपार्जन के लिए क्या करना चाहिए इसका कोई अनुभव प्राप्त नहीं किया था। परंतु उन्होंने हॉफर के मन में परिश्रम की रोटी ही खाने की बात बिठा दी थी। सो वे कहीं मेहनत मजदूरी कर ही अपना जीवन यापन करना चाहते थे और क्षेत्र में अनुभव की दृष्टि से वे एकदम कोरे थे। पिता की मृत्यु के बाद वे अनाथ, निराश्रित और बेकार हो गए। यहाँ वहाँ काम प्राप्त करने के लिए भटकने लगे। भूख से आंतें कुलबुलाने लगीं। एक होटल के सामने इस विचार से खड़े ही थे कि उसके मालिक से काम देने के लिए निवेदन कर सकें, पर मालिक ग्राहकों में व्यस्त था। अतः वह हॉफर की ओर बीच-बीच में एकाध दृष्टि से देख लेता था। बहुत देर से खड़े देखकर उसने अनुमान लगाया कि यह शायद कोई भिखारी है और भूखा भी है। होटल मालिक ने उन्हें बुलाकर पूछा, बेटे, भूख लगी है? भूख तो लगी है, युवक ने निस्संकोच भाव से कहा। होटल मालिक ने बिना कुछ कहे एक प्लेट में खाना रखा और हॉफर की ओर बढ़ाकर कहा, लो, खा लो, परंतु मैं ऐसे नहीं खाऊँगा। तो कैसे खाओगे? होटल मालिक ने विस्मित होकर पूछा। मैं भूखा तो हूँ, परंतु काम करके ही रोटी खाना चाहता हूँ, मुफ़्त में नहीं, हॉफर ने कहा।
मालिक उनकी ये बात सुनकर बड़ा प्रभावित हुआ और श्रम के प्रति निष्ठा तथा स्वाभिमान को समझते हुए अपने यहाँ बर्तन साफ करने के काम में लगा दिया। इसी श्रमशीलता के बल पर हॉफर धीरे-धीरे आगे बढ़ते हुए ख्याति लब्ध लेखक बन सके। उन्हीं दिनों हॉफर ने इतनी अधिक मेहनत और लगन से काम करना शुरू किया कि मालिक को लगा वह दो व्यक्तियों के बराबर काम कर रहे हैं। मालिक ने उनके वेतन में कुछ बढ़ोतरी करना चाहा और कहा कि मैं तुम्हारे काम से बहुत प्रसन्न हूँ, तुम जी जान से मेहनत करते हो और अपने काम को भी अच्छी तरह समझते हो, इसलिए मैं तुम्हारा वेतन बढ़ा रहा हूँ। हॉफर ने कहा, यदि मेरे अन्य सभी साथियों का वेतन बढ़ाया जा रहा है तो ही मेरा भी वेतन बढ़ाइए, अन्यथा काम तो मुझे मेहनत और लगन से ही करना चाहिए। बताइए, क्या आप मुझसे कामचोरी की आशा करते हैं? मालिक हॉफर की ये बात सुनकर दंग रह गया। उसने कहा, मैंने आज तक तुम जैसा लड़का नहीं देखा। तुम तो मेरे बेटे से भी अधिक मेरी दुकान की चिंता करते हो। कुछ पढ़े लिखे भी हो? हॉफर ने अपनी शैक्षणिक योग्यता के संबंध में बताया तो मालिक ने उनकी श्रमशीलता को सम्मानित करते हुए उनकी पदोन्नति कर दी और उन पर दूसरी बड़ी जिम्मेदारियाँ सौंप दी। ईमानदारी और श्रमशीलता का ये भी अर्थ है कि अपने श्रम के उचित मूल्य से अधिक की आकांक्षा अपेक्षा न की जाए। यह निष्ठा यदि विकसित कर ली जाए तो व्यक्ति प्रगति के उच्च सोपान पर चढ़ता चला जाता है। और जो लोग बेईमानी, काम चोरी, दूसरों की मजबूरी से ही लाभ उठाने की बात सोचते हैं, वे आर्थिक दृष्टि से थोड़े बहुत संपन्न भले ही बन जाएँ, इससे अधिक और आगे प्रगति नहीं कर सकते। मनुष्य के उच्च स्तरीय आदर्शों एवं सिद्धांतों पर निष्ठा की परख ऐसे अवसरों पर होती है जब स्वार्थ, लोभ और मोह की परिस्थितियाँ प्रस्तुत होती हैं। सिद्धांतों एवं आदर्शों की कोरी बातें करना एक बात है, पर उनका पालन करना उतना ही कठिन और एक सर्वथा भिन्न बात है। समाज में आदर्शों एवं सिद्धांतों की चर्चा करने वालों की कमी नहीं, जो इन्हें भी वाक विलास का साधन और प्रतिष्ठा अर्जित करने का एक सरल माध्यम मात्र मानते हैं। पर ऐसे व्यक्ति स्वार्थ, मोह एवं लोभ का आकर्षण प्रस्तुत होते ही फिसलते गिरते अपनी गरिमा गंवाते देखे जाते हैं।
जिन्हें आदर्शों के प्रति आस्था होती है, वे इन क्षणिक आकर्षणों से प्रभावित नहीं होते और अपनी न्यायप्रियता, कर्तव्य निष्ठा का परिचय देते हैं। ऐसे व्यक्तियों से ही समाज और देश गौरवान्वित होता है। पतन पराभव के प्रवाह में बहती भीड़ से अलग हटकर वे उल्टी दिशा में अपनी राह बनाते हैं। मणि मुक्तकों की भांति चमकते तथा असंख्यों को प्रेरणा प्रकाश देते हैं। बड़े से बड़े प्रलोभन भी उन्हें डिगा नहीं पाते। समाज और राष्ट्र की सबसे मूल्यवान संपदा ऐसे ही व्यक्तित्व होते हैं जो कर्तव्यों का निर्वाह हर कीमत पर करते हैं। जयपुर के एक परीक्षा केंद्र पर विजय कुमार नामक एक लड़का हाई स्कूल बोर्ड की परीक्षा दे रहा था। उसके पिता उसी स्कूल में अध्यापक हैं। संयोगवश पिता की ड्यूटी लड़के के कक्ष में पड़ी। यह जानकर कि इन्विजिलेटर के रूप में पिताजी नियुक्त हैं, विजय कुमार ने अवसर का लाभ उठाना चाहा। बिना किसी भय के उसने पुस्तक निकाली और उसे देखकर कॉपी पर प्रश्नों का हल लिखने लगा। पिता की दृष्टि अचानक अपने लड़के पर पड़ी। उन्होंने तुरंत अपने लड़के से कॉपी ले ली और नकल करने के आरोप का नोट लगा दिया। ड्यूटी पर नियुक्त साथ के एक अन्य मित्र ने लड़के का पक्ष लेना चाहा, पर उन्होंने कॉपी नहीं लौटाई और ये कहते हुए कॉपी जमा कर ली कि मुझे कर्तव्य पालन पुत्र से भी अधिक प्रिय है। बोर्ड ने उस विद्यार्थी को दो वर्षों के लिए परीक्षा में सम्मिलित होने से वंचित कर दिया। रतलाम रियासत में एक बार श्रीनिवास नामक व्यक्ति को अपने पुत्र न्यायाधीश की अदालत में पेश होना पड़ा। अभियोग था गबन करने का। पुत्र की अदालत में पिता के केस का फैसला सुनने के लिए भारी भीड़ एकत्रित हुई। अधिकांश का अनुमान था कि इस केस में पक्षपात अवश्य होगा, पर न्यायप्रिय न्यायाधीश ने अपने पद एवं गरिमा का पूरा पूरा निर्वाह किया। विरुद्ध साक्ष्य एवं प्रमाणों के आधार पर अभियोग यथार्थ सिद्ध हुआ। न्यायाधीश ने पिता को छह माह की सजा और पांच सौ रुपए अर्थदंड का फैसला सुनाया।
इस निष्पक्ष निर्णय को सुनकर उपस्थित वकील समुदाय तथा दर्शक हतप्रभ थे। फैसला सुनाने के बाद माननीय न्यायाधीश अपनी कुर्सी से नीचे उतरे और पिता के चरणों में झुककर श्रद्धापूर्वक नतमस्तक होकर बोले, पिताजी, मुझे क्षमा करना, मैंने पिता को नहीं, एक अपराधी को सजा दी है, अपने कर्तव्य का पालन किया है। कानून की दृष्टि में रिश्तों की तुलना में न्याय का महत्व अधिक है। कौडागिल यानी मद्रास के तत्कालीन सत्र न्यायाधीश श्री के एम संजीवैया की अदालत में एक चोरी का मुकदमा प्रस्तुत हुआ। सरकारी वकील ने न्यायालय में आवेदन पत्र प्रस्तुत करते हुए आपत्ति की कि मुकदमा दूसरे न्यायालय में ट्रांसफ़र किया जाना चाहिए। आपत्ति का आधार था कि अभियुक्त माननीय न्यायाधीश महोदय का पुत्र है, इसलिए न्याय में पक्षपात की संभावना है। न्यायाधीश के एम संजीवैया ने तर्क प्रस्तुत किया कि यदि निर्णय संतोषजनक व निष्पक्ष न हो, तभी ऐसा किया जाना उचित है। जज महोदय के लिए यह परीक्षा की अवधि थी। एक ओर पुत्र का मोह, दूसरी ओर न्याय की रक्षा का गुरुतर दायित्व। पत्नी एवं सगे संबंधियों का दबाव अतिरिक्त रूप से न्याय से विचलित होने के लिए पड़ रहा था, पर दबाव और पुत्र के मोह पर उन्होंने विजय पाई। सभी साक्ष्यों, प्रमाणों एवं गवाहियों से यह स्पष्ट हो गया था कि पुत्र ने चोरी की है। श्री के एम संजीवैया ने अपराधी पुत्र को दो वर्ष का सश्रम कारावास का फैसला सुनाया। कुटुंबियों ने जब उलाहना दिया तो उन्होंने ये कहा कि पिता के रूप में मेरी अभियुक्त से गहरी सहानुभूति है, पर न्याय की रक्षा पुत्र प्रेम की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण है। कानून की नज़र में अपने पराये के बीच कोई भेदभाव नहीं होता। पद, प्रतिष्ठा, धन वैभव पाने का लाभ प्रस्तुत होने पर भी अधिकांशतः व्यक्ति फिसल जाते हैं, जबकि आदर्शों एवं सिद्धांतों के धनी व्यक्तित्व इन अवसरों पर भी चट्टान की तरह दृढ़ रहते देखे जाते हैं और क्षणिक भौतिक लाभों की तुलना में कर्तव्य निष्ठा नीतिमत्ता को अधिक महत्व देते हैं। प्रलोभन उन्हें डिगा नहीं पाते।
ऐसे व्यक्तियों में स्वर्गीय चिम्मन लाल शीतलवाड़ का नाम उल्लेखनीय है। उन दिनों वे बंबई विश्वविद्यालय में किसी प्रतिष्ठित पद पर नियुक्त थे। किसी मामले में अपने अनुचित स्वार्थ के लिए एक संपन्न व्यक्ति उनके पास पहुँचा। कार्य श्री चिम्मन लाल जी से संबद्ध था। उसने शीतलवाड़ को रिश्वत देना चाहिए, पर उन्होंने इसके लिए स्पष्ट इनकार कर दिया। शायद और अधिक धनराशि पर वे कार्य करने के लिए सहमत हो जाएँ, यह सोचकर वह प्रलोभन की राशि बढ़ाता गया। एक लाख रुपए की राशि तक बढ़ाते हुए पहुँचाने पर उस व्यक्ति ने शीतलवाड़ से कहा, देखिए श्रीमान, आपको इतनी बड़ी राशि देने वाला कोई नहीं मिलेगा। शीतलवाड़ ने आक्रोश भरे दृढ़ शब्दों में उसे अस्वीकार करते हुए उत्तर दिया, तुम्हें भी इतनी बड़ी रकम मुफ़्त में लेने से इनकार करने वाले कम ही मिलेंगे। उनकी अविचल ईमानदारी और दृढ़ता को देखकर आगंतुक सन्न रह गया और जैसे आया था, उल्टे पैर उसी प्रकार लौट गया। मुंशी प्रेमचंद अंग्रेज़ी शासनकाल में ही एक प्रसिद्ध उपन्यासकार के रूप में प्रख्यात हो चुके थे। अपनी लेखनी द्वारा वे देशभक्ति की भावना जगाने के लिए प्रयास कर रहे थे। अंग्रेज़ी सरकार की यह नीति थी कि जैसे भी बने विद्वानों, प्रतिभावानों को सरकार का समर्थक बना लिया जाए। इसके लिए नौकरी, पद, प्रतिष्ठा के प्रलोभन देने के अनेकानेक जाल जंजाल बुने जाते थे। डर था कि प्रेमचंद की लेखनी भी भारतीयों में विद्रोह भड़काने का कारण न बन जाए। तात्कालिक उत्तर प्रदेश के गवर्नर सर मालकम हेली ने मुंशी प्रेमचंद को अपनी ओर मिलाने के लिए एक चाल चली। राय साहब का खिताब उन दिनों सर्वोच्च राजकीय सम्मान का विषय माना जाता था। कितने ही विद्वान, प्रतिभावान किंतु मनोबल के कमज़ोर व्यक्ति इस खिताब को अपना सम्मान समझते थे। खिताब क्यों दिया जा रहा है, मुंशी जी को समझते देर न लगी। तब तक बड़ी रकम के साथ खिताब श्री प्रेमचंद के घर पर एक अंग्रेज़ अधिकारी द्वारा यह कहकर पहुँचाया जा चुका था कि माननीय गवर्नर ने उनकी रचनाओं से प्रभावित होकर यह उपहार भेजा है। घर पहुँचने पर मुंशी जी को खिताब एवं मोटी रकम की बात मालूम हुई। पत्नी ने अपनी प्रसन्नता व्यक्त की इस बात के लिए कि आर्थिक विपन्नता की स्थितियों में एक सहारा मिल गया।
पर प्रेमचंद ने दुख व्यक्त करते हुए कहा, एक देशभक्त की पत्नी होते हुए तुमने ये प्रलोभन स्वीकार कर लिया? ये मेरे लिए शर्म की बात है। तुरंत रकम और खिताब को लेकर गवर्नर महोदय के पास पहुँचे। दोनों को वापस लौटाते हुए बोले, सहानुभूति के लिए धन्यवाद। आपकी भेंट मुझे स्वीकार नहीं। धन और प्रतिष्ठा की अपेक्षा मुझे देशभक्ति अधिक प्यारी है। आपका उपहार लेकर मैं देशद्रोही नहीं कहलाना चाहता।